ही तुन्हे अपनी महपपत देगा, मगर तेरा महपपत तुझे अपना रसूल की महाँचा है जो अगर अन्दा रसूल रहे बैख के बाव अजर तुस्से कुछ सोहाज करेगा? वो कहेगा, मेरी महपत तेरी महाँचार पांच मी महपत दा चितनी निकेए मेरी जाज़त के बगार अब पांच मी मुखबत अपने माबाद की जाज़त के बगार तू नहीं पासकता मगेर माबाद पहनी मुखबत तुमें बताएं किसकी है अपनी नहीं करें तेरे दिन में सब्सक्राइब पहनी मुखबत नहीं करें अल्ला की करें उसके बाद भी अपनी ना करे मुहम्मद की आज़ दिखाए पिर जाजे अपनी महबत का दिखाए अब फिर उसका आज़ कि एक पांच महबत है कि इसको इनपांगे महबतों की तट पहत राभ अड़ शरम कतर होगी हमियत होगीывает तो जह कभी कि अगभि गाद है ऐं तरफ उसके जोशनी मीं जोगी हार तरफ उसको एत्रा मदद मिलेडा है तो हाठ जी भी कोई सीना किसी ने मफ़ग का दिये है году उसके दिल में होगो तो इस तुम्हारी को देर है, महब्बत बहर, बगार तुम्हें इन नफस हो बास, और नफस के लिए इस्रा तो है नूर नहीं है, नूर महब्बत है, नूर महब्बत है, नफस इस्रा है, यानि कि जिस तरह एक गोरे पर, एक मुसाफ़र अपना बोढ़ और अपना हाख लेकर सपर में बैठकर उस सणीदे का है, वही को तुम्हारा नफस है, जो तुम उस्पर के लिए दखो, यानि कि अपना बोढ़ उसको इस पर जाना करो, उसका भोज नहीं उठाना, यानि एक अपने नफ्स की खौश्चों को भी मानना, नफ्स तुम्हारी मान कर जाए। जिसकर एक जनवर अपने आका की मान कर जलता है। तुम अपने नफ्स के आका हो। इस नफ्स को आका ना बनाना। अगर जिसने अपने नफ्स को आका बनाया। उसने अद्दा के साथ शिर्ट है नफ्स को लभी ने कहा ये के जाने मैं दिया है ये लोड़ा तुझा दिया है किसके लिए दिया है सफ़र के लिए सफ़र के लिए वो सफ़र को उन्छा है का जिंदिगी का सफ़र जिंदिगी का सफ़र फिसमें बहुत कितने दाना का जितना तो रिख्मा जिंद्री को उजारने के लिए अल्दा रसुल का हुकम है ज्यादा भी नवोग है अब हुकम हम पढ़ेंगे जिंद्री उजारने के लिए अल्दा का क्या हुकम है तो हुकम बंदे के टोकल के उपर पाते हुए है बंदे के बुरोसे के उपर अल्दा ने हुकम पाते हुए है कईयों का इमान इतना अल्दा के ज्यादा होता है कि वो कल का भी रिज़क नहीं कठा करते यानिया रिज़ किसके लिए इकठा है नफस के लो ख़ता है नो ख़ता है अब ये कितना इमान और ज़र और रिज़क है दौलत है ये तुम लोग अपने नफस को खुश करने के लिए उच्छा करते हो इसको तुम्हे असाब रेना इमान का तुम्हे एक असाब है और एक अइनाम है एसाब अला चठा करते हो या इनाम अला चठा करते हो यह तुम्हारे उपछ है तुम किस दौलत को ज्यादा हमिया देते हो अगर इमानी दौलत को ज्यादा हमिया देते हो तो क्यामत अरे दिन अल्ला तुमें ज्यादा इमान के दौलतों से नौल देगा और अगर दुनिया की दौलत को ज्यादा हमिया देते हो तो आखरत की दौल्ट उसे महरूं है ये इन्सान को अल्ला ने खुद मुट्यार जूँ दिया अप्रादा लिया और क्यों अप्रादा लिया ताके ये पैसा करने में देख ले किस जगा मेरा जगा बड़ा है इसलिए तादी नावसा है किसे नावसा किस जगा ज्याता चाहिए और किस जगा अगर नावसा नहीं मिलता तो इसकी सांसे लिखी हुए है कोई ना कोई ये नादे कर सकता है इस फैसला हो चुका हुआ है इस फैसला हुआ है जो हो चुका हुआ है तो तेरे पैदा होने से कर ले 40 साल अन्दा ने तेरे लिए अच्छा कर दिया था क्या कर दिया तिरा रिजब लिख दिया तिरी सांप से भी थी तिरी हर क्यों है और अपिस आच्छा हो वो तेरे अम्रीव से लिखा दे क्या मर्त जो कि दुनिया की है जिंदगी उस दिनिया की जिंदगी तेरे करदा होने से पहले ही, जो जो जा तुझे तेरा है, वो दिंदगी हुआ है वो जो आखरत की जिंदगी है, वो भी लिखी जा रहा है जैसी नपराओगे, अल्ला जैसी बिखी अब करे लोगे तो एक अफलाईग वारगा में चाचीजे लेकर फासर हो आखरत प्रेंगे आखरेत की दौलट या दुनिया की दौलट दूनिया की दौलट वहां तेरे कोई खाम नहीं आए जी आखरेत की दोलत की है नूर यानि के नेकी जो नूर बन जाती है एक नेकी वो है जो तेरे मून पे मार करते बेख खड़ा करते है वो भी नेकी है एक नेकी वो है जिसका अजब तुनिया में दे दिया जाएगा आखरत में नी दिया जाएगा वो भी नेकी है वो सिर्फ काफर के लिए नहीं है, मौमन के लिए लिए कई मौमन ऐसे होंगे, रियातार जो देखी करते होंगे, अल्ला की वारगाँ में जब क्यामत कर दिन्हार कहेंगे, एल्ला हमने भी ने किया गी थी इस विए लिए लिए और पार देखी करते हैं, तो लोगों अपनी तरीक चाते थे, तो मैंने व्मेज़ कारेता है, ने क्यों कि भी इसमे याद रखेंगे, कि कौन सी नेकी है, जो अल्ला की बारगाँ में मखबोद है, और कौन सी नेकी है, जो अल्ला हमें दुनिया वें दे में तुन्या में तुन्या में रियाकार कभी दुन्या में निकी में तुन्या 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 में त अल्ला तुम्हें बोते देगा नेकी से 알गा तु दुनिया की तुलत कखी करा अल्ला तुम्हें बोते काव नहीं तुलत दुनुजवप़ और जोगा बात आयँ глазवप़ तुलगा नेकी से लिसनदिगी की सूउरते पूरी करें भी जानी के? बो हो जो अपनी नेकिसे अपनी Benni की जिन्हें पूरी करते हैं जानी के ऐसे लो जो गौरान की खराद करते हैं इसलिए कि कुछ मुझे मिलेगा तो मैं उस्से अपनी जिन्धिवी को तो उन्हों ने अलगी पारगा में नाद घौरान और तरवट और नमाद इस निया जिर पुराई होगी हमारी जो है जिन्हां कि हमने दुख लिए है यह कही हमारी द्रव hypoth नहीं हो लगि इसलिए शवी आखे हैं इसलिए नेट्यूँ के नाम से दौलते नहीं कशोई दौलते तुख अब एक शफ्य नेट्यूं के नाम से तौलते कथी रग्रहा है और एक शब्स नेटियें के नाम से दोलतें उता रहा है तो नो में फर्ण ये सहाबा में कि उनको आसर करने दे दोलतें उता रहा है और राज नेटियां करवाने दें दोलतें उता रहा है तो नो में फर्ण इसलिए सहाब एकराम की जिन्दिनी साथगी वाली थी फखर वाली थी अद्मत वाली थी कतर वाली थी इनाव वाली थी तरकत वाली थी तोक्र और सबर और इस्तकामत वाली थी केराव वाली थी ग्रोसे वाली थी और हमारी तिन दिनी सिर्फ और सिर्फ क्या है, हर वक्त परिशाद है, हर वक्त परिशाद है, और दुनिया में आगे बढ़ने की जुस्तियू, उन्होंने दुनिया में आगे बढ़ने की जुस्तियू नहीं रखी थी, दुनिया में तीर आगे बढ़ने के लिए, वो काम करत जब जाने ज़े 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 ज़ बात अजमेशा इंतिहार है गर में दीन है यानि कि अमन को दीन रहते है तेरे गर में अमन को बात है कितना तेरे गर में अमन होगा उतना ही बात तो अमन पहएगा इसलिए कहा गया दीन ही मुसल्मानों का अमन का थी तो जब ये इसकी चाहत ही नहीं है तो ये बाख कैसे इस चाहत से निकड़ेगा इसकी तो चाहत ह topics इसलीक आदिALLY इसका और दीन सब से पहले अपने घरूं Tirilu अगर तुम्हारे ज Qinil है तो समझे लेना बाख जाएगा तो दीन ही जायेगा अगर तमारे गरों में दुनिया है, तो बार में दुनिया है, तो बार में दुनिया है किस लिए ़ोंपे गरों में दुनिया है बार में दुनिया है ये लोंगी चाहते और बढ़ जाती है या खुराहिए के फार ये दीज़ है मेरे गर में नहीं है म jag भी ये जीज अरसल किनी है तो दूसे ये जीज़ देगा उसकी चाहत बढ़ गाए तो अगर दीन गड़ में आएगा तो इसकी नफसी खासी नी रहेगा क्योंकि दीन कहता है तिर उपाद लोगी तिर इसका आसाफ देना परेगा तो जब आसाफ देना परेगा तो तो धरेगा अजासे इस वrint अल्दा के नाम देने की जादा फोशे करेगा मुझे पास बहुती चीज़ है मैं दीन के नाम दे जो ताके अन्दा ताला मुझे इन्हाँ वालों में शामल रखे दुनिया में भी और आख़त है तो दुनिया में शामल होने के लिए तुने इना मालवाले काम करने होंगे तो दुनिया में दी तो लोग करेंगे वह अच्छा है इसान अमर में बाद तो दीन जया है? तारीफ है जिसकी तरीब होगी वही दीन को समय जिसकी तरीब को नियुक्त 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 नियुक् साबो तो आखर को तरीफ वाले हैं, वो इस तरीफ वाले हैं, वो इस तरीफ वाले हैं, अब उनको तराज करो जो तरीफ वाले हैं, वो कौन है, साबो जो तरीफ वाले की तरीफ करते हैं, वो इस तरीफ वाले हैं, जो तरीफ वाले की तरीफ करते हैं, वो इस तरीफ वाले है क्योंकि करीब वाला ही करीब करता है जिसे नजर ही नहीं आता वो तरीफ कैसे है अद्धा ताला नहीं इमानी नजर दी हमें इमानी नजर क्या है मुहम्मद से जलाव सल्माना की नजर हमारे नहीं जो उनों ने देखे जिस चीज़ की करीब की आग मुसलмाण उसी की तरेब हरता है किये मुसलमादेख रहा है या नहीं देख रहा है मुछम्मद की नदर के उसका इतना यकीन है कि श allowing us follow us मरना आज लुगा आपसे हम कैसे केंगे कि कब अगाया भात करां है जो नभी की समाथ है इसके हमने यकीना तो बह Ugh सी अमान की दिने सिर्फ मुहम्मंद सल्लेवाफ सब्सक्यून और बहुत सी दिने सिर्फ अद्याग लाज़ को हम नहीं एनकी जानी उस के विखिन है कि Allah के नवीने देकता लिए हम कुई के देखा मग्ज़र नहीं मग्व Разफ की अपनी नजर से सोबना ज्यादा अमान है हम जो देख रहे हैं हम उसे दोखा समझ सकते हैं मगर इखन एक हम उसे दोखा करे여 हमारी नजर दोखा कई है इसलिए हमारी तरीम के शक्कत सकते हुआ मुहम्मद ﷺ की जो तरीज हुगी है नजर से मपीने देखे जन्नत की जो तरीज हुगी है वो इसलिए हाफ से अलेग की नजर से में बता चला और बोसा हमें कुरान से मता चला एक क्या है अल्ला ने ख्यावशे खबर दी तो नबी ने बताया एक अल्ला ने खबर नहीं थी नबी को दिखाया और नबी ने खबर दी